प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अटल सेतु का उद्घाटन कर रहे हैं. अटल सेतु यानी समुद्र पर बना हुआ भारत का सबसे बड़ा पुल, बाईस किलोमीटर लंबा यह पुल है और इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने किया है.
और नागरिकों की ईज ऑफ मोबिलिटी को बेहतर बनाना और इस कर को मुंबई trans harbour link M T H L का नाम
Maharashtra के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, अजीत पवार और देवेंद्र फडणवीस उप मुख्यमंत्री, तीनों यहां पर साथ में. और ये अटल सेतु का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यहां पर किया है. आज महाराष्ट्र के दौरे पर हैं. देश के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये सबसे बड़ी समुद्री सौगात है, समुद्री पुल की सौगात है जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिसका उद्घाटन किया है. यह उद्घाटन ये भारत का सबसे लंबा समुद्र पर बना हुआ पुल है, जिस पुल की लंबाई बाईस किलोमीटर है.
सबसे लंबा समुद्री पुल है। अटल सेतु का सत्रह
अटल सेतु दो हज़ार सोलह में इसकी आधारशिला रखी गई थी और आज इसे मूर्त रूप दिया गया है.
ये अड्डा और
तो मुंबई में ये देश का समुद्र पर बना हुआ सबसे लंबा पुल जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है.
हवाई अड्डा मुंबई भारत की यात्रा में लगने वाला इससे काफी कम हो जाएगा।
अब अगर आप मुंबई से पुणे जाना चाहते हैं, गोवा जाना चाहते हैं और आप यहां दक्षिण भारत जाना चाहते हैं, मुंबई बंदरगाह से अगर आप जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह तक जाना चाहते हैं तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका उद्घाटन किया.
ये मुंबई बंदरगाह और जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह के बीच कनेक्टिविटी को बेहतर बनाएगा। प्रधानमंत्री ने उद्घाटन तो किया ही और उसी दौरान एक प्रदर्शनी प्रदर्शनी का भी प्रधानमंत्री ने अवलोकन किया है।
और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस, देखिए ये यहां पर ये प्रदर्शनी का अवलोकन करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और विस्तार से जानकारी इस बारे में दी जा रही है.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देखिए प्रदर्शनी का अवलोकन किया। अटल सेतु के बारे में विस्तार से जानकारी देने वाली ये प्रदर्शनी है, जिसमें प्रधानमंत्री ने उसे करके कई बातों को सुन रहा है इस प्रदर्शनी के जरिए।
ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उन निर्माण कार्यों के दौरान जो चरणबद्ध तरीके से इस पुल का, देश के सबसे लंबे पुल का उद्घाटन आज उन्होंने किया है, इसका निर्माण हुआ है, उसकी जानकारी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ली है.
इस अटल सेतु के बारे में मुंबई प्रसिद्ध अटल सेतु है जिसका प्रधानमंत्री ने उद्घाटन किया। मुंबई से लेकर नवी मुंबई को जोड़ने वाला ये अटल सेतु काफी महत्वपूर्ण है और बहुत बड़ी भूमिका वहां की कनेक्टिविटी में, ईज ऑफ कनेक्टिविटी में बहुत बड़ी भूमिका इस पुल की।
और ये मुंबई से लेकर नवी मुंबई तक को जोड़ने वाला ये पुल, और जो दूरी अब अब इसकी दूरी जो है वो बीस मिनट से कम में दूरी तय कर ली जाएगी, जो आपको कम से कम डेढ़ घंटे से ज्यादा का समय जहां पर लगता था.
उसी के बारे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस प्रदर्शनी में उन बारीकियों को भी खास समझा, जानकारी ली।
तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ये पुल बना कैसे, इंजीनियरिंग का कैसे ये अद्भुत एक उदाहरण है, उसके बारे में समझते हुए ये जानकारी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दी जा रही है.
और इस अटल सेतु के बारे में अगर हम आपको बताएं
और अटल सेतु प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका उद्घाटन किया है और ये इंजीनियरिंग का एक अद्भुत नमूना है.
तो अटल सेतु को अत्याधुनिक इंजीनियरिंग तकनीक से बनाया गया है और इस पुल को पर्यावरण के अनुकूल सिद्धांतों को ध्यान में रखते हुए डिजाइन किया गया है, जिससे आसपास के पर्यावरण पर इसका प्रभाव कम से कम हो।
अत्याधुनिक इंजीनियरिंग, नई टेक्नोलॉजी से इसे बनाया गया है और इस अटल सेतु को बताने में बनाने में जिन तकनीक का इस्तेमाल किया गया है वो अपने आप में अद्भुत है और ये भारत के इंजीनियर्स का एक कमाल है, क्योंकि समुद्र पर बना ये सबसे लंबा, न सिर्फ भारत का बल्कि एशिया का सबसे लंबा समुद्र पर बना पुल है। और बाईस किलोमीटर, लगभग लगभग बाईस किलोमीटर से थोड़ा सा कम, यानी कि इक्कीस दशमलव आठ किलोमीटर इसकी लंबाई है। सत्रह हजार आठ सौ चालीस करोड़ रुपए की लागत आई है इसको बनने में। आप अंदाजा लगाइए, अब सत्तर हजार के लगभग गाड़ियां प्रतिदिन इस पुल से गुजरेंगी, आएंगी, जाएंगी और छह लेन का है। आप ये भी अंदाजा लगाइए कि जबरदस्त बड़ा चौड़ा ये पुल भी है, छह लेन का है। और इसमें एफिल टावर आपको याद होगा, एफिल टावर बड़ा मशहूर दुनिया का एक अजूबा, जिसमें उसे सत्रह गुना ज्यादा लोहा लगा है। स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी से छह गुना अधिक सीमेंट इसमें लगा है, क्योंकि ये समुद्र पर बना हुआ है। कुल यहाँ पर सुरक्षा के लिए चार सौ कैमरे लगाए गए हैं और थर्मल कैमरा भी लगाए गए हैं एक सौ नब्बे। अंधेरे में भी गाड़ियों पर नजर रखी जा सकती है। अगर रात में भी इस पुल से कोई भी गाड़ी गुजरेगी, कार गुजरेगी, तो उस पर भी सुरक्षा की दृष्टि से नजर रखी जाएगी। कोई भी संदिग्ध गतिविधि होगी तो कैमरा तुरंत पकड़ेगा और इसीलिए ये कैमरा लगाया गया है। अगर आप ओवर स्पीड से जाएंगे तो वो हर जगह है। आजकल आप देखते हैं किसी भी भारत के हाईवे पर, सड़कों पर, और आपकी हमारी सुरक्षा के लिए ओवर स्पीडिंग के लिए कैमरास लगाए गए हैं। लेकिन ये जबरदस्त इंजीनियरिंग का एक उत्कृष्ट नमूना और इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है। अटल सेतु दो हज़ार सोलह में इसकी आधारशिला रखी गई थी और आज दो हज़ार चौबीस में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका उद्घाटन किया है। मतलब ये कि अब आप इसका इस्तेमाल कर सकेंगे। विद्या हमारी संवाददाता के पास आपको लिए चलते हैं। विद्या, आ, कैसा है ये अटल सेतु, कब से खुल रहा है, क्या इसकी विशेषता है और दो हज़ार चौबीस में क्या चुनावों में इसका कोई फायदा बीजेपी को मिलेगा?
जी देखिए सईद, पिछले कई सालों से जब तक मुझे याद है, अभी कम से कम दो दशक तो हो गए जब से हम लोग इस बात का डिस्कशन कर रहे हैं कि मुंबई का ये ट्रांस हार्बर लिंक बनने वाला है। ये ट्रांस हार्बर लिंक कई लोगों का सपना था कि तकरीबन डेढ़ दो घंटा जो लगता है लोगों को नवी मुंबई से मुंबई आने में, वो कट डाउन करने के लिए ये बताया गया था कि बहुत सुविधाजनक होगा। लेकिन पिछले कई दो दशकों में ये बन नहीं पा रहा था, कुछ न कुछ अड़चनें आ रही थी। आपको याद हो सैयद, यहाँ पे दरअसल काफी सारा इको सेंसिटिव जोन है, यानी कि कई सारी जो साइबेरियन क्रेन्स हैं वो आती हैं, यहीं पर उनका रहना होता है ये जो सर्दी के मौसम में के दौरान। और इको सेंसिटिव जोन होने की वजह से कई सारे कदम नहीं उठा पा रही थी सरकार। लेकिन आखिरकार ये सब अड़चनों को पार करते हुए ये ट्रांस हार्बर लिंक एकदम आप कह लीजिए तो बहुत ज्यादा जल्दी जल्दी में बनाया है सरकार ने। और इस तरह से जिस तरह से ये अब इनॉग्रेट हो रहा है, लोगों को बहुत ज्यादा सुविधा इससे होने वाली है। तकरीबन बीस मिनट का ही रास्ता रह जाएगा जो तकरीबन दो घंटे का आज की तारीख में लगता है समय।
जी, ये बहुत बड़ी बात है विद्या। मुंबई से नवी मुंबई को जोड़ता है ये पुल, लेकिन क्या इससे व्यापार में भी कुछ मदद मिलेगी, कुछ मुंबई बंदरगाह से भी इसका संबंध दक्षिण की तरफ जाने के लिए होगा या सिर्फ मुंबई नवी मुंबई के लोगों को आवाजाही में इसका फायदा मिलेगा?
जी देखिए, ये जो दो पोर्ट को कनेक्ट कर रहा है, तकरीबन आप देख लीजिए ये जो जे एन पी टी का जो इलाका है नवी मुंबई में, वो जे एन पी टी के इलाके में जो जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट है वहाँ पर जो हो वहाँ से शुरुआत होती है इस ट्रांस हार्बर लिंक की, और यहाँ पे शिवड़ी में आके मिलता है. शिवड़ी भी एक पोर्ट है जहाँ पर काफी सारी बहुत कह लीजिए कि लैंडिंग होती है. जैसे कह लीजिए फिशेज अगर अगर पकड़ने लोग जाते हैं तो शिवड़ी के इलाके में आके जो पोर्ट है वहाँ पर बहुत सारे सामान का लैंडिंग होता है. तो कह लीजिए एक तरह से ट्रेड में भी फायदा पड़ेगा, लेकिन सबसे ज्यादा फायदा लोगों को होगा इससे, क्योंकि इससे जो लोग जो दो घंटे तक यात्रा करते थे पूरा आप कह लीजिए नवी मुंबई का एक तकरीबन आधा उन्हें पेरीफेरी पूरा क्रॉस करना पड़ता था, वो अब कट डाउन होके एकदम बहुत आसान तरीके से यहाँ शिवड़ी से तुरंत पहुंच सकते हैं.
जी
वो भी तकरीबन मुंबई का सेंट्रल सबर्ब है, आप कह लीजिए सेंट्रल इलाका है. यहाँ पर से अगर उनको टाउन अगर की तरफ जाना है, यानी कि सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट की तरफ, या फिर उन्हें बांद्रा अगर बी के सी की तरफ जाना है, तो बहुत आराम से जल्दी से लोग पहुंच सकते हैं, बिजनेस से भी रिलेटेड अगर लोग हैं तो.
जी विद्या, क्योंकि मुंबई में सड़क की कमी है और ट्रैफिक जैम की समस्या से सभी वहां जूझते हैं, आप तो मुंबई में रहती हैं और नवी मुंबई से मुंबई आने वाले, मुंबई से नवी मुंबई जाने वालों को जो कम से कम दो घंटे, पौने दो दो घंटे सफर करना पड़ता था, अब बीस मिनट। तो क्या लोकसभा चुनाव पर इसका कोई असर उनके मन मस्तिष्क पर पड़ेगा वोट डालते समय?
जी बिल्कुल, अब ये सरकार आप समझ लीजिए कि पिछले दो दशक का सपना लोगों का पूरा कर रही है, तो जाहिर सी बात है लोग इसके बारे में सोचेंगे जरूर. अब आपको अगर सही याद हो, आप भी उस समय रहते थे यहीं पे, अब शुरुआत में कहा गया था कि ट्रांस हार्बर लिंक बनने वाला है और इसी वजह से नवी मुंबई के कई इलाकों में प्रॉपर्टी प्राइसेस बहुत हाई हो गए थे, यही कह के कि ट्रांस हार्बर लिंक बनने वाला है, लेकिन दो दशक में ये बन नहीं पा रहा था.
जी जी
उसके बावजूद लोग इंतजार सिर्फ कर रहे थे कि कभी तो ये बनेगा और कभी तो ये हमें ये सुविधा जरूर मिलेगी, लेकिन अब जाके तकरीबन इतने दशकों बाद ये सुविधा मिल रही है, जिसके तहत लोगों का जो नवी मुंबई से अब जो आयरोली का जो ब्रिज या फिर दूसरे जो ब्रिजेस पकड़ के लोग आते थे वो कट डाउन हो जाएगा, तकरीबन सिर्फ बीस मिनट में वो सीधे मुंबई पहुंच जाएंगे.
जी विद्या, ये जो बीस किलोमीटर की दूरी है, इसमें सीधे मुंबई से नवी मुंबई, नवी मुंबई से मुंबई, या बीच में आप कहां कहां रुक सकते हैं, किन किन लोगों को, इलाकों में रहने वाले लोगों को उसका फायदा मिलेगा?
जी देखिए, इसमें इस पूरे ब्रिज में तीन इंटरचेंज हैं. एक जो इंटरचेंज है वो आ, आ, मतलब जो बनाए गए हैं, एक उल्वे में है जो शिवाजी नगर का है, है इलाका, वहां से। इसके अलावा एक चिरले इंटरचेंज है जहां पर की जो आखिरी इंटरचेंज है, और एक और इंटरचेंज, ऐसे ऐसे तीन इंटरचेंज बनाए गए हैं जो एक शिवड़ी में है। तो इस इस इंटरचेंज से लोग अलग अलग इलाकों में उतर सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ा फायदा नवी मुंबई से सीधे जो जे एन पी टी की तरफ ये कनेक्ट करता है, उससे काफी ज्यादा फायदा लोगों को जरूर होगा कि वो अब सीधे नवी मुंबई के आगे के इलाकों में पहुंच सकते हैं मुंबई से।
विद्या, ये इंजीनियरिंग का भी जबरदस्त एग्जाम्पल है, उसकी उत्कृष्टता का कैसे देखती हैं आप इसे?
जी बिल्कुल, अब समुंदर के बीच में जब ज्वार भाटा होता है, यानी high tide and low tide होता है, और उसके बीच में एक एक इको सेंसिटिव जोन इतना बड़ा है, और वहां पर आप बिना पंछियों को डिस्टर्ब किए, उन्हें बिना परेशान किए, इतना बड़ा ये ट्रांस हार्बर लिंक रोड बन गया जिसके तहत लोग, लाखों लोगों की सुविधा होने वाली है। तो जाहिर है इंजीनियरिंग का तो ये मार्वल है ही अपने आप में। कई सारे लोग आ रहे हैं कि समुंदर में आखिर इतना बड़ा इंडिया का पुल कैसे बना है, क्योंकि बांद्रा वाली सी लिंक भी जब लोग जाते हैं मुंबई में देखने के लिए तो बांद्रा और वर्ली का सी लिंक लगता तो बहुत अच्छा है लोगों को, लेकिन वो लग, होता बहुत छोटा सा है।
जी
तो शुरू होता है बांद्रा में और वर्ली में खत्म हो जाता है।
जी
तो उतना ज्यादा लोग जो इच्छुक थे देखने के लिए, उनको अब ये वाला जो है तकरीबन बाईस किलोमीटर से ऊपर का जो ये रास्ता है, ये उनको बहुत इंटरेस्टिंग लगने वाला है।
जी विद्या, जब हम मुंबई की बात करें तो ये कहा जाता है कि मुंबई तो एक लाइन से सीध में बसा हुआ है, वेस्टर्न लाइन, ईस्टर्न लाइन और ट्रेनें हैं वो चलती हैं। नवी मुंबई किस तरह से मुंबई के लिए महत्वपूर्ण है? नवी मुंबई में रहने वाले लोगों को उनके व्यापार, उनकी नौकरी, उनकी पढ़ाई लिखाई के लिए कैसे ये पुल जो है वो महत्वपूर्ण होगा या उनके फायदेमंद होगा?
जी बिल्कुल, ये बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा सईद। इनफैक्ट बहुत सारे लोग जो नवी मुंबई में रोज़मर्रा की ज़िंदगी में अपने ऑफिसेज के लिए, अपने बिजनेसेस के लिए मुंबई आते थे, रहते, क्योंकि नवी मुंबई का ग्रोथ तो इसी वजह से एक सैटेलाइट जैसे किया गया था ताकि जो बढ़ता पॉपुलेशन था मुंबई में, जिसकी वजह से मुंबई में बहुत ज़्यादा घरों की कमी, बहुत ज़्यादा, क्योंकि लैंड बहुत छोटा सा है यहाँ पर, तो इसकी वजह से नवी मुंबई को एक सैटेलाइट टाउन की जैसे डेवलप किया गया। लेकिन कनेक्टिविटी बहुत पुअर होने की वजह से, सिर्फ ट्रेन्स और कुछ ब्रिजेस होने की वजह से बहुत ज़्यादा दिक्कतें हो रही थी लोगों को। जैसे वाशी का ब्रिज या ऐरोली का जो ब्रिज है वो क्रॉस करने में हर रोज कई घंटों के ट्रैफिक जाम से गुजरना पड़ता था।
जी
अब इस वाले तो ये खुल जाने की वजह से काफी ज्यादा सहूलियत होने वाला है। इस सहूलियत की वजह से यही वजह है कि शायद एम एम आर डी ए ने पहले बोला था कि पाँच सौ रुपए का टोल रखेंगे, लेकिन सरकार ने, राज्य सरकार ने इसे कम किया है और दो सौ अस्सी के आसपास का रखा है। तो जो सारी सहूलियतें सरकार देने की जो कोशिश कर रही है, उससे लोगों को जरूर फायदा मिलने वाला है।
जी विद्या, आपने बहुत अच्छा किया आप कि टोल के बारे में यहाँ पर बात कर ली, क्योंकि हम ये भी समझना चाह रहे थे कि इस पर क्या प्राइवेट गाड़ियां ही दौड़ेंगी, अपनी जिनके पास अपनी कार है वही लोग आ सकते हैं, या, या कोई ऐसा पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी यहाँ पर होगा जिससे वो लोग जो जिनके पास अपनी कारें नहीं हैं वो भी नवी मुंबई से मुंबई आ सकें? विद्या
सब तरह की ट्रेन गाड़ी गाड़ियां यहाँ पे आ सकती हैं, लेकिन फिलहाल तो आ, ऐसा कुछ स्पेसिफाई नहीं किया गया है, लेकिन बाइक लेकिन बाइक्स नहीं आ पाएंगी ऐसा बताया जा रहा है, क्योंकि अभी फिलहाल ये कहा जा रहा है कि जिस तरीके से जो गाड़ियां हैं, जैसे लाइट मोटर व्हीकल है से लेकर एक्स्ट्रा हैवी जो व्हीकल के लिए यूज होती हैं, इस मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक पे चल पाएंगी।
जी ठीक है विद्या, इस जानकारी के लिए बहुत धन्यवाद आपका। विद्या हमारी संवाददाता मुंबई से जानकारी दे रही थी अटल सेतु के बारे में, बहुत विस्तार से विद्या ने जानकारी दी। मुस्तफा और ऋत्विक भालेकर हमारे दो संवाददाता इस समय हमारे साथ जुड़ चुके हैं। ऋत्विक, कितना महत्वपूर्ण, कितना फायदेमंद अटल सेतु मुंबई के लिए, नवी मुंबई के लिए और इन दोनों जगहों को जोड़ने में अब ये कैसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा?
जी सईद, बिल्कुल मैं आपको बता दूं कि मुंबई को रायगढ़ से जोड़ने वाला ये पहला देश का सबसे लॉन्गेस्ट सी ब्रिज होने वाला है। सोलह किलोमीटर ये पूरी तरह से समंदर पर बनाया गया है, जबकि पाँच किलोमीटर का जो फासला है वो ज़मीन पर रहेगा, रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में रहेगा। मुंबई के शिवड़ी इलाके से इसकी शुरुआत होने जा रही है और ये जाएगा उरण तालुका के, मतलब रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में जो उरण तालुका है जो कि जे एन पी टी से नज़दीक है। जे एन पी टी एक बहुत बड़ा पोर्ट मुंबई से सटके है और जहां पर बहुत बड़े पैमाने पर हम देख सकते हैं कि शिपिंग जो है और बहुत बड़े बड़े कंसाइनमेंट, बहुत बड़े बड़े इस पोर्ट पे जो कारोबार है वो होते रहते हैं, जिसकी कनेक्टिविटी दो तरीके से दी गई है। एक तो समृद्धि हाईवे को दी गई है जो डायरेक्टली आपको मुंबई को विदर्भ से जोड़ेगा, नागपुर से जोड़ेगा, जिसका फासला फिर से सात घंटे आठ घंटे तक हो गया है, जिसको बारह बारह घंटे लगते थे। और दूसरी जगह आप देखेंगे तो मुंबई गोवा हाईवे से भी इसकी कनेक्टिविटी जो है वो सीधी तौर पर दी जाने वाली है।
जी
मुंबई गोवा हाईवे फिर से एक बहुत महत्वपूर्ण हाईवे, क्योंकि वो महाराष्ट्र का, पश्चिम महाराष्ट्र को पूरी तरह से कोंकण के और वेस्टर्न महाराष्ट्र को लेकर गोवा से जोड़ने वाला हाईवे है। बताया ये भी जा रहा है कि इस इतने बड़े सी ब्रिज और इतने बड़े अटल सेतु के माध्यम से मुंबई को ही नहीं बल्कि रायगढ़ हो, पालघर हो, एम एम आर रीजन जो मुंबई से सटे सारे इलाके हैं उसको इसका बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है, क्योंकि खुद मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने ये घोषणा की थी कुछ दिन पहले कि इन सारे इलाकों में अटल सेतु के वजह से बहुत बड़े पैमाने पर इंडस्ट्रीज आने लगी है. पाँच सौ से ज़्यादा स्किल डेवलपमेंट सेंटर्स खुद सरकार शुरू करने जाने वाली है, जिससे स्किल डेवलपमेंट तो होगा ही, लेकिन ये जो उद्योग आने वाले हैं, नए नई इंडस्ट्रीज आने वाले हैं, वहाँ आसपास रहने वाले जो लोकल गांव के लोग हैं उनको रोजगार मिल, मिल सके, उनके हाथ को काम मिल सके और उनके लिए ये स्किल डेवलपमेंट सेंटर्स भी यहाँ पर खड़े किए जा रहे हैं.
जी
मैं आपको बता दूं, अलीबाग एक ऐसा शहर है जो एक बहुत बड़ा टूरिस्ट अट्रैक्शन है, जिसे मिनी गोवा भी महाराष्ट्र का कहा जाता है. गोवा मुंबई से अलीबाग जाने के लिए लगभग दो से तीन घंटे लगते थे, बल्कि ट्रैफिक के वजह से तो ज़्यादा ही समय लग जाता था. लेकिन आज अगर आपको अलीबाग जाना है तो आप बीस मिनट में मुंबई से उरण पहुंच सकते हैं और उरण से बस महज आधे पौने घंटे में आप अलीबाग तक का फासला जो है वो तय कर सकते हैं. यानी टूरिस्ट इंडस्ट्री भी बहुत बड़े पैमाने पर यहाँ पर हमें बढ़ती नजर आएगी. अब कहा यह भी जा रहा है कि रियल एस्टेट के भाव भी बढ़ गए, क्योंकि ये एक तरह से नवी मुंबई जिस तरह से मुंबई का एक्सटेंशन है, उसी तरह जो साउथ मुंबई है जो कि हब है, कमर्शियल सेंटर है, सिर्फ मुंबई का नहीं पूरे देश का, उस हब को अब एक्सटेंड किया जा रहा है और एक तरह से साउथ मुंबई का एक्सटेंशन होने वाला है. अब अलीबाग हो, उरण हो, नवी मुंबई के कई सारे इलाके हो, तो इन सारी चीज़ों को सही देखते हुए ये बिल्कुल कहा जा सकता है कि अब मुंबई जो है वो विस्तारित होते जा रही है और जिस मुंबई पर बहुत ज़्यादा प्रेशर आ रहा था, फिर वो पॉपुलेशन के हिसाब से हो, इंडस्ट्रीज़ के हिसाब से हो, कमर्शियल सेंटर्स के हिसाब से हो, कहीं ना कहीं अब मुंबई खुली सांस ले सकती है इस अटल सेतु के माध्यम से.
जी बिल्कुल ठीक है ऋत्विक, बहुत अच्छी और विस्तार से आपने जानकारी दी। मुस्तफ़ा मुस्तफ़ा ये मुंबई, नवी मुंबई के रहने वाले लोगों के लिए आने जाने, उनके काम करने में आसानी करेगा, या इसको, इस अटल सेतु को अगर हम व्यापारिक दृष्टि से देखें तो कितना महत्वपूर्ण होने वाला है?
जी बिल्कुल, आप कह सकते हैं कि जो अगला Bandra Kurla complex industrial area जैसा एक बड़ा इंडस्ट्रियल एरिया होने वाला है वो नवी मुंबई में खारघर इलाके में होने वाला है। तो कहीं ना कहीं एम टी एच एल से उस जो नए बिजनेस डिस्ट्रिक्ट है उनको भी फायदा होगा। आपको बता दें साथ ही साथ जो पूरा नया डेवलपमेंट प्लान अभी किया गया है वो नवी मुंबई में इसलिए है, आज अभी जिस वक्त जिधर हम खड़े हैं ये कुछ सालों में नवी मुंबई का पनवेल का इंटरनेशनल एयरपोर्ट बन जाएगा। ये प्रपोज एयरपोर्ट ग्राउंड की जगह है जिस वक्त जहां ये आज ये इवेंट होने जा रहा है। कुछ सालों में यहां पर एयरपोर्ट होगा। तो इसी तरह का जो डेवलपमेंट है वो नवी मुंबई में, रायगढ़ में, आसपास के इलाकों में होने वाला है। हाउसिंग से लेकर कर इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, बिजनेस डेवलपमेंट, ये सारी जो चीजें हैं ये इन इलाकों में होने वाली है। तो उसके लिए आप कह सकते हैं कि सबसे जरूरी एक चीज जो है वो रोड कनेक्टिविटी है और एम टी एच एल के जरिए ये कनेक्टिविटी जो है ये मिलने वाली है। इस वक्त जो दृश्य भी सामने आ रहे हैं, प्रधानमंत्री ने उद्घाटन कर दिया है एम टी एच एल का। अब एम एम आर डी ए के जो चीफ है संजय मुखर्जी, वो प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, एम टी एच एल के जो इम्पोर्टेंस है वो उनको बता रहे हैं। और प्रधानमंत्री के साथ साथ मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस, अजित पवार, गवर्नर महाराष्ट्र के रमेश बैंस, उसके साथ साथ महाराष्ट्र के बी जे पी चीफ चंद्रशेखर बावनकुले, सभी लोग मौजूद हैं।
ठीक है
और इनॉग्रेशन के बाद अब थोड़ी देर में ये एम टी एच एल लेते हुए यहाँ पर जहाँ पर मैं मौजूद हूँ वो सभा स्थल पर प्रधानमंत्री मोदी आने वाले हैं।
मुस्तफा।
जी सही।